Nmskar dosto, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल BANKERS SUCCESS में। दोस्तों, आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए, क्योंकि इस पर अपने जो भी डेली बेसिस पे I B P S R R B हो, I B P S P O हो, एस बी आई हो, आर बी आई हो, पी ओ क्लर्क, किसी का भी बैंक के संबंधित कोई भी एग्जाम हो, उससे संबंधित जितना भी मैटर है या जो भी कट ऑफ वगैरह है वो सारी यहाँ पे चर्चा करते रहते हैं। तो देखिए, सिलेक्शन इन 2018 I B P S R R B सभी के अंदर आपको क्या है कि आजकल बैंक का सिलेबस तो सेम ही है, तो उन सभी की प्रिपरेशन के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड के साथ वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर आप आरआरबी देना चाहते हो, RRB PO I B P S 2018, तो 110 दिन बचे हैं जी। ये स्ट्रेटेजी आप देख लीजिए, यहाँ पे बनाई हुई है मेरी, तो इस स्ट्रेटेजी को आप फॉलो कीजिए अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो। और बाकी डेली बेसिस पे पजल वगैरह की वीडियोस भी आती रहती है। देखिए S B I clerk, S B I P O के लिए पजल्स, प्रीलिम्स लेवल के पजलें हैं, RRB PO की डेली बेस पे 12 वीडियोज़ आ चुके हैं पजल के, और डेली बेस पे हिंदी में आते हैं वीडियोज। एक बात और है, जो भी पजल कराते हैं वो इंग्लिश में करवाते हैं, पर हम यहाँ पे हिंदी में करवाते हैं क्योंकि हिंदी में अटैम्प्ट करने वाले ज़्यादा होते हैं स्टूडेंट पेपर को, तो हिंदी में पजल को प्रैक्टिस करना अपने लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है जी। अब देखिए बात करते हैं यहाँ पे क्वांट के बारे में भी, स्पीड कैसे बढ़ाएं, तो इसके लिए भी वीडियोस वगैरह बनाए हुए हैं, तो इन वीडियोज़ को आप देखिए और ज़्यादा से ज़्यादा इनका फ़ायदा लीजिए। कट ऑफ वगैरह जो भी है, एक्सपेक्टेड कट ऑफ सेम रहती है जी लगभग हमारी। तो चलिए बात कर लेते हैं अपने कट ऑफ के बारे में, जो SBI po 2017 की कट ऑफ है उसको चर्चा करते हैं। तो देखिए SBI po 2017 prelims की अगर मैं बात करूँ तो देखिए प्रीलिम्स के अंदर सेक्शनल कट ऑफ थी, पर इस बार अपने को ये कट ऑफ नहीं चाहिए, पर इस कट ऑफ को देखना ज़रूरी है। अब आप ये कहोगे कि कट ऑफ सेक्शनल है नहीं तो देखना ज़रूरी क्यों है? देखना ज़रूरी इसलिए है कि जो लास्ट ईयर कट ऑफ रही थी तो उससे देखने से अपने को ये पता लगेगा कि जो लेवल ऑफ एग्ज़ाम था वो कैसा था, यानी एग्ज़ाम का लेवल पिछली बार कैसे था, इस बार उससे क्या होगा, थोड़ा सा इंक्रीज ही होगा लेवल। तो सेक्शनल टाइमिंग भले ही कर दी हो 20 मिनट, लेकिन लेवल कम नहीं होगा कभी भी एसबीआई का। एसबीआई हर बार कुछ ना कुछ नया लेके आता है, तो इस बार भी कुछ नया लेके आएगा, तो एग्जाम का लेवल थोड़ा सा हार्ड होगा। तो ये कट ऑफ देखना जरूरी है कि देखिए जैसे मैं बात करता हूँ, अगर जनरल कैटेगरी इंग्लिश की 8.75 कट ऑफ थी, तो इसका मतलब क्या है, 8.75 का मतलब क्या है, लेवल तो मॉडरेट लेवल था तभी तो इतनी कट ऑफ गई है। और देखिए रीजनिंग की देखिए 10.25, क्वांट एप्टीट्यूड की 6.50, तो ये मॉडरेट लेवल का एग्जाम था तभी इतनी कट ऑफ गई है। अगर हार्ड लेवल का एग्जाम होता तो कट ऑफ इससे थोड़ी कम जाती, पर मॉडरेट लेवल का एग्जाम था तो कट ऑफ इतनी गई है। ओवरऑल कट ऑफ देखना जरूरी है जी। ओवरऑल कट ऑफ की बात की जाए तो जनरल कैटेगरी 51 थी, एससी की 43.25, एसटी की 31.25 और ओबीसी की 48.25, यानी कट ऑफ 40 से 50 के बीच में बरी करेगी, इससे ज़्यादा कहीं नहीं जाने वाली। और इस बार अगर सेक्शन टाइमिंग की बात की जाए तो कट ऑफ आपको एक्सपेक्टेड जो भी होगी एग्जाम के बाद बता दी जाएगी, क्योंकि एग्जाम से पहले किसी की कट ऑफ बताना आसान नहीं होता, क्योंकि अपने को पता ही नहीं एग्जाम के अंदर आया क्या, तो अपने कट ऑफ कैसे बता सकते हैं। तो एग्जाम जब भी होगा तो आपको कट ऑफ बता दी जाएगी, नो टेंशन रहिए आप। और ये कट ऑफ आप देख लीजिए। अब बात करते हैं मैन की कट ऑफ की। ये देखिए मेंस की कट ऑफ है जी, कैटेगरी वाइज ऊपर, और ये मार्क्स है। ऑब्जेक्टिव टेस्ट दो को, दो सौ का था, तो इसमें से आप देखिए ऑब्जेक्टिव के अंदर 200 में से एससी की जनरल की बात करूँ तो मैं 50 नंबर कट ऑफ थी। अगर डिस्क्रिप्टिव टेस्ट की बात की जाए इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर जो आपका होता है तो उसके लिए जो क्वालिफाइड कैंडिडेट था उसके लिए 20 नंबर लाने जनरल के अंदर ज़रूरी थे। अगर जनरल के अंदर 20 नंबर लाने थे तो इससे तो कम ही होंगी जी, 50 में से 20 नंबर कोई ज़्यादा नहीं होते डिस्क्रिप्टिव के अंदर। Minimum marks to be secured way short list for G cum interview objective plus descriptive test. ये देखिए ऑब्जेक्टिव प्लस डिस्क्रिप्टिव टेस्ट दोनों को मिला के जो ओवरऑल कट ऑफ गई थी इंटरव्यू के लिए जो शॉर्ट लिस्ट होते हैं उनकी कट ऑफ थी जी। जनरल की अगर बात करूँ तो 89.25, अगर ओबीसी की बात की तो 79.5, और ये जो कट ऑफ थी ये दोनों को मिला के थी। अब देखिए टोटल जी यानी जी को इस बार GD group discussion plus interview, इन दोनों की कट ऑफ कितनी थी जनरल की देखिए 20 नंबर 50 में से, और जो टोटल ओवरऑल 100 में से जो सिलेक्टेड कैंडिडेट हुए थे उनकी कट ऑफ कितनी थी वो देखिए जी, वो है छियालीस point five nine general category, OBC के 40 नंबर, 100 में से 40 नंबर लेके आया वो फाइनल पीओ बन गया जी। और एससी की अड़तीस पॉइंट पच्चीस, एस टी के अट्ठाईस पॉइंट अट्ठासी, ओ एच की सैंतीस पॉइंट चौबीस, बी आई की छियालीस पॉइंट ग्यारह और एच आई की बत्तीस पॉइंट पचानवे। तो ये कट ऑफ जी आप देख लीजिए, जो भी कैटेगरी है आपकी कैटेगरी वाइज। ये देखिए डिस्क्रिप्टिव की है, सभी कैटेगरी ऊपर दी हुई है। ये डिस्क्रिप्टिव, ये सॉरी ये ऑब्जेक्टिव की है, डिस्क्रिप्टिव की है, मिनिमम मार्क्स शॉर्ट लिस्ट जो भी इंटरव्यू के लिए तो उनकी थी, इंटरव्यू की है, और ये फाइनल मार्क्स है सौ में से। तो आप अपनी जो भी कैटेगरी है उसके हिसाब से कट ऑफ देख लीजिए और प्रिपरेशन आज से स्टार्ट कर दीजिए। और अपने चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा और शेयर कीजिए, क्योंकि चैनल को सब्सक्राइब करने से आपको क्या फ़ायदा होगा, जो भी न्यू लेवल के पजल्स वगैरह है वो आपको मिलती रहेगी। अगर आप उनकी डेली बेस पे प्रैक्टिस करोगे तो वहाँ पे आपको ज़्यादा समय नहीं मिलेगा, क्योंकि बीस ही मिनट मिलेगा इस बार। पहले क्या होता था, इंग्लिश को छोड़ देते थे और पच्चीस से तीस मिनट रीजनिंग में लगा दिए और उसके बाद का टाइम मैथ के अंदर लगा दिया और इंग्लिश को लास्ट के पाँच मिनट दिए। वो सिस्टम नहीं है जिस बार बीस बीस मिनट डिवाइड कर दिया उसको, तो बीस मिनट के अंदर रीजनिंग का पेपर करने के लिए अपने को लॉट ऑफ यानी ज़्यादा से ज़्यादा पजल्स की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। पजल्स ही ज़्यादा आती है तो बीस नंबर की कम से कम पजल आती है तो उनकी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। और जो भी टॉपिक्स है वो मैं सब करवा दूंगा आपको चैनल पे, तो आप चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करवाइए, अपने दोस्तों को बताइए। तो thank you दोस्तों, have a nice day और अपनी प्रिपरेशन करते।